इस वीडियो में हम कुछ इंपॉर्टेंट government schemes देखने वाले हैं। सो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट वन is प्रधानमंत्री जन धन योजना, ठीक है, और इसका शॉर्ट फॉर्म है P M J D Y। ये लॉन्च हुआ था 28 अगस्त 2014 में। इसका ऑब्जेक्टिव मतलब ये लॉन्च करने का मकसद क्या था? Financial inclusion and access to financial service for all household in the country. Financial inclusion मतलब क्या है कि फाइनेंशियली ऐड हो, मतलब मनी के जो इशू है वो सब, और एसेस हो उनको जो भी फाइनेंशियल सर्विस है पूरे हाउस होल्ड में कंट्री के, ठीक है। तो प्रधानमंत्री जन धन, देखो यहीं से आप कर सकते हो ना, जन धन, धन मतलब क्या होता है? Money. Okay, next is प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, ठीक है, इसकी शॉर्ट फॉर्म थी पी एम यू वाई। ये लॉन्च की गई थी फर्स्ट मई 2016 को। इसका ऑब्जेक्टिव था, ये अभी आया था थोड़े दिन पहले एग्जाम में, तो ये मत सोचना कि ये इतनी पुरानी स्कीम है तो कैसे पूछेगा, क्योंकि जो इंपॉर्टेंट स्कीम्स होती है वो आती रहती है एग्जाम में। इसका ऑब्जेक्टिव था to provide free LPG connection to all BPL household across the country. BPL क्या होता है? Below poverty line. जो भी लोग हैं बिलो पॉवर्टी लाइन, वैसे घरों में एल पी एल पी जी की कनेक्शन, जो गैस सिलेंडर होते हैं हम खाना बनाने के लिए यूज़ करते हैं, उसको फ्री में प्रोवाइड करवाया जाए, ये इसका ऑब्जेक्टिव था। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन, ठीक है, और इसकी शॉर्ट फॉर्म है P M A Y dash U. ये लॉन्च हुआ था 25 जून 2015 को। इसकी ऑब्जेक्टिव क्या थी? To provide housing for all urban poor in the country by the year 2020। तो जो पुअर अर्बन जगह पे रहते हैं, जैसे बड़े बड़े शहर होते हैं, वहाँ पे जो पुअर लोग होते हैं उन लोगों को हाउसिंग प्रोवाइड करवाना, ये इसका ऑब्जेक्टिव था। और ये कब तक हो जाना चाहिए था? अकॉर्डिंग टू इस 2015 में जो लॉन्च हुआ था, 2020 तक ऐसा हो जाना चाहिए था। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना, ठीक है, प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना, इसकी शॉर्ट फॉर्म है P M V V Y। ये लॉन्च की गई थी 21 जून 2017 को। इसकी ऑब्जेक्टिव थी pension scheme for senior citizen above 60 years of age to provide them an interest of over 8% for 10 years. ये एक पेंशन स्कीम थी, जो भी सीनियर सिटीज़न है हमारी कंट्री के, जिनका एज अबव 60 है, उनको ये स्कीम से प्रॉफिट होता है या उनको इन स्कीम में जो भी चीज़ें हैं वो प्रोवाइड की जाती। प्रधानमंत्री सुकन्या समृद्धि योजना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने इसको दो तीन एग्जाम में आए हुए देखा है। इसके शॉर्ट फॉर्म है पी एम एस एस वाई। ये लॉन्च किया गया था 22 जनवरी 2015 को। इसकी ऑब्जेक्टिव थी ये एक सेविंग स्कीम था गर्ल चाइल्ड के लिए in order to provide the financial security under Beti Bachao Beti Padhao Andolan. तो जैसे बहुत सारी अभी भी होती है एंड अगर कोई लोग ऐसे स्कीम वगैरह ना भी ले तो भी वो करते हैं अपनी डॉटर्स के लिए मनी सेव करते हैं, ठीक है, बाद में उनकी पढ़ाई या किसी भी चीज़ के लिए उनको फाइनेंशियल कोई दिक्कत ना हो। तो ये गवर्नमेंट ने चलाया था। ये एक स्कीम था जिसमें गर्ल चाइल्ड के लिए फाइनेंशियल सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाती थी और ये बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ आंदोलन जो था उसी के अंडर ये किया गया था। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना PMMY। ये लॉन्च किया गया था फर्स्ट अप्रैल 2015 को। इसका ऑब्जेक्टिव था providing financial assistance in the form of loan to encourage self employment and generate employment. तो जैसे कोई भी बिजनेस वगैरह करना चाहता है या खुद को सेल्फ एम्प्लॉय करना चाहता है तो उसके लिए लोन प्रोवाइड किया जाता था या प्रोवाइड किया जाता है इसमें, ठीक है। और वो खुद के लिए तो काम करेगा और साथ साथ में दूसरों के लिए भी इनकम या एम्प्लॉयमेंट जनरेट करेगा। कोई भी काम एक अकेला इंसान तो नहीं कर सकता। I am talking about business here. Business वगैरह जो है वो कोई एक इंसान अकेला नहीं कर सकता, उसको और भी लोग साथ में चाहिए ना, तो वहाँ से क्या हो रहा है, एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो रही है। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना। ये लॉन्च हुआ था 9 मई 2015 को। इसकी ऑब्जेक्टिव थी provide insurance life cover of rupees two lakh to every citizen of country at a nominal premium. Nominal premium क्या है, जैसे मंथली कुछ चार्ज करना पड़ता है। अभी तो बहुत सारे आपने इंश्योरेंस ही 2015 का है, तब उतना नहीं होगा, पर अभी आपने देखा होगा टीवी पे बहुत सारे ऐड आते रहते हैं इंश्योरेंस कंपनी के, कार के इंश्योरेंस, घर का इंश्योरेंस, काफ़ी चीज़ों की इंश्योरेंस होती है। तो उसमें क्या करना होता है, मंथली कुछ कुछ पे करना होता है। लास्ट में अगर आपकी प्रॉपर्टी को, जैसे कार को कुछ डैमेज हो गया, जैसे आपने कार इंश्योरेंस लिया है और आपकी कार को डैमेज हो गया तो वो मनी दे देते हैं आपको, ठीक है। तो ये किसके लिए था, ये था लाइफ इंश्योरेंस के लिए। मान लो आपको कुछ हो गया तो जो भी आपने मनी नॉमिनल प्रीमियम जो यहाँ पे मनी दिया हुआ है, तो बाद में आपके होने के बाद आप कुछ हो गया मान लो गलती से, तो आपकी फैमिली को वो पैसे मिल जाते हैं। तो यही होता है इंश्योरेंस में, ठीक है। नेक्स्ट है नंबर एट, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। इसका शॉर्ट फॉर्म है PMSBY। ये लॉन्च किया गया था 9 मई 2015 को। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, provide accidental insurance cover up to rupees two lakh for every citizen of the country at nominal premium. इसमें क्या था, देखो ये जीवन ज्योति बीमा योजना था, तो इसमें जीवन से रिलेटेड है, मतलब लाइफ का इंश्योरेंस है। और यह है सुरक्षा बीमा योजना, मतलब आपको कुछ एक्सीडेंट वगैरह हो जा रहा है तो आपको वहाँ पे यहाँ पे इंश्योरेंस मिलेगा। ओके, अगला है नाइन्थ अटल पेंशन योजना। ये भी ट्वेंटी फिफ्टीन में ही लॉन्च हुआ था, नाइन मई ट्वेंटी फिफ्टीन। इसका ऑब्जेक्टिव था to provide financial security to senior citizen in the form of pension of rupees thousand and maximum rupees five thousand per month after the age of sixty. तो जब साठ साल के लोग हो जाते हैं सीनियर सिटीज़न, उनको काफ़ी प्रॉब्लम आती है, ठीक है, तो उनको एक फाइनेंशियल सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए ये लॉन्च किया गया था। इसमें पेंशन मिलता था इनको मिनिमम थाउजेंड रुपीज़ का और मैक्सिमम फाइव थाउजेंड रुपीज़ का। देखो कभी कभी क्या होता है, जो सीनियर सिटीज़न होते हैं उनकी फैमिली उनको सपोर्ट नहीं करती है या फैमिली ही उनके साथ मिसबिहेव करने लगती है। आपने काफ़ी सारे ऐसे केसेस देखे होंगे और काफ़ी सारे ऐसे ग्रुप्स और ऑर्गेनाइजेशन भी है जो सीनियर सिटीज़न्स को हेल्प करती हैं। तो इन्हीं सब रीजंस की वजह से कि एटलीस्ट उन लोगों के पास एक उनकी फाइनेंशियल सिक्योरिटी तो हो, क्योंकि साठ साल की उम्र पे कोई जॉब तो नहीं करेगा ना, इसलिए थोड़ी सी फाइनेंशियल सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए ये लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। अब फसल क्या होता है? फसल से आपको पता होगा, हिंदी अगर आती है तो फसल मतलब क्रॉप। जो है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, ये लॉन्च किया गया था 11 अक्टूबर 2014 को। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? जैसे मैंने बताया फसल मतलब क्रॉप होता है, तो जो ऑब्जेक्टिव था इसका वो था to provide insurance cover to the crops of farmer in case of destruction of crop due to natural calamities and other causes. तो जैसे कभी बाढ़ आ जाती है या कभी सूखा पड़ जाता है, देन अभी आपने थोड़े दिन पहले देखा होगा कि टिड्डिया करके कुछ थी वो फ्लाइज, वो किसान के क्रॉप्स को बहुत ही बर्बाद कर रही थी, ठीक है। तो ऐसा कुछ केस हुआ जिसमें नेचुरल रीजंस की वजह से फार्मर की क्रॉप को बहुत ही डिस्ट्रक्शन पहुंच रहा है, बहुत ही ख़राब हो जा रहे हैं या वो लोग अच्छे से ग्रो नहीं कर पा रहे हैं, तो गवर्नमेंट उनको इंश्योरेंस देती है। तो वही इंश्योरेंस का नाम ये है कि प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। अगला है make in India. Make in India जो था ये लॉन्च हुआ था 25 सितंबर 2014 को। इसका ऑब्जेक्टिव था to encourage and invite company from all across the world to manufacture their product in India. अलग अलग जगह की कंपनियों को इनवाइट किया जाए और उनको एनकरेज करा जाए कि आप इंडिया में आके अपनी प्रोडक्ट्स जो है उसको मैन्युफैक्चर करो। इससे क्या होगा, बाहर की कंपनी आके अगर यहाँ पे इंडिया में अपने प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करेंगी तो उससे क्या होगा, बहुत सारी चीज़ों में प्रॉफिट होगा इंडिया को। एक तो जॉब एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, कोई भी कंपनी सेट की जाती है तो पहले तो कंपनी बनाएगी, बिल्डिंग्स वगैरह बनाएंगे, उसमें लेबर चाहिए, फिर तो जो भी लोग हैं आसपास के उनको एम्प्लॉयमेंट मिलेगा। कंपनी बन गई, कंपनी में काम करने वाले लोग चाहिए, फिर एम्प्लॉयमेंट बनेगा। और जैसे सपोज़ करो कि वो प्रोडक्ट है, कंपनी वगैरह बन गई और प्रोडक्ट भी बन गया, तो उसके बाद क्या होगा, वो प्रोडक्ट हमारे कंट्री में उसको हम यूज़ कर सकते हैं विदाउट गिविंग इंपोर्ट चार्जेस। हम बाहर से अगर कोई भी प्रोडक्ट लाते हैं तो हमें इंपोर्ट के चार्जेस लगते हैं। सो ये सब चीज़ों में प्रॉफिट होता है अगर बाहर की कंपनी कोई आके इंडिया में ऐसा काम करे या इंडिया में ही बड़ी बड़ी कंपनी कुछ ऐसी खुल जाएँ।
तो भी इससे काफ़ी हेल्प होगी। तो ये था मेक इन इंडिया। अगला है स्वच्छ भारत अभियान। ये लॉन्च किया गया था सेकेंड अक्टूबर 2014 गांधी जी के बर्थडे के दिन, तो ये आपको अच्छे से याद रहेगा। इसका ऑब्जेक्टिव था कि क्लीननेस को एनकरेज किया जाए हर जगह इंडिया में और इम्प्रूव किया जाए public sanitation facilities. Public sanitation facilities जैसे जो पब्लिक टॉयलेट्स होते हैं उन सबको साफ़ करा जाए और लोगों को भी एनकरेज किया जाए कि वो उसको यूज़ कर रहे हैं तो गंदा करके ना जाए। एंड अभी आपने देखा होगा अवार्ड भी मिलता है क्लीनिनेस अवार्ड कि कौन सा सिटी कितना क्लीन है। तो जो ये अभियान है इसी अभियान के अंडर ये सब किया गया था। सो, इस तरीके से क्लीननेस भी होगा हर जगह और ये सबके लिए ही बेटर होगा क्योंकि साफ़ सफाई होगी तो बीमारियां भी कम होंगी। नेक्स्ट है थर्टीन डिजिटल इंडिया। ये लॉन्च किया गया था फर्स्ट जून 2015 को। इसका ऑब्जेक्टिव था to ensure government services to ensure that government services are made available to the citizen electronic and making the country digital empowered in the field of technology. So आपने देखा होगा कि हर कुछ कुछ महीने बाद या कुछ एक महीने में बहुत सारे पोर्टल्स या ऐप्स ऐसे गवर्नमेंट लॉन्च करती जाती है। क्यों करती है? डिजिटल इंडिया को बढ़ावा देने के लिए, ताकि लोग इलेक्ट्रॉनिकली हर चीज़ यूज़ करें। इससे कंट्री डिजिटली एम्पावर्ड होगी और टेक्नोलॉजी के फील्ड में भी लोग आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना P M K V Y। आपको शॉर्ट फॉर्म भी याद रखना है क्योंकि ऐसा भी हो सकता है शॉर्ट फॉर्म देके बोले कि इसकी फुल फॉर्म क्या है बताओ। तो ये लॉन्च किया गया था 15 जुलाई 2015 को। इसका ऑब्जेक्टिव था to provide skill training course in different industrial vertical through authorised training centre. तो ऑथराइज्ड ट्रेनिंग सेंटर बनाया जाएगा और उसमें लोगों को स्किल ट्रेनिंग दी जाएगी अलग अलग इंडस्ट्रीज़ के लिए। कौशल विकास से यही होगा स्किल ट्रेनिंग, ठीक है, यहाँ से आप याद रख सकते हो। नेक्स्ट है one rank one pension scheme. ये कब लॉन्च हुआ था? 5 सितंबर 2015 में। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? वन रैंक वन पेंशन और same pension for same rank for same length of service irrespective to the date of retirement. तो वो कब रिटायर हुए उसका ना देखते हुए उन्होंने उनकी पेंशन सेम होनी चाहिए अगर उनकी रैंक सेम है तो। ये था इस स्कीम का ऑब्जेक्टिव। नेक्स्ट है सिक्सटीन प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान P M S M A। ये लॉन्च किया गया था 9 जून 2016 को। इसका ऑब्जेक्टिव था to provide free checkup to all pregnant women assuring their good health and birth of a health healthy child. So इसमें प्रेग्नेंट वुमेंस को फ्री में चेकअप प्रोवाइड किया जाता है ताकि ये पता चले उनकी हेल्थ ठीक है या नहीं एंड जो बेबी है वो हेल्दी बॉर्न हो। अगर मदर को कुछ डिजीज़ है या कुछ प्रॉब्लम है और पहले ही डायग्नोस्ड हो जाएगा तो चाइल्ड पे उसका लेस इफेक्ट होगा, और अगर कोई ऐसी डिजीज़ है जो क्योरेबल है तो बच्चा उससे बच सकता है। So this was the main motive.
नेक्स्ट है स्वयं प्रभास डीटीएच चैनल। ये चैनल्स ये अभी भी चलते हैं, ठीक है। एंड अभी तो कोविड की वजह से इन चैनल पे रेगुलर स्टडीज़ भी होती है। तो इसमें क्या किया जाता है बताती हूँ। ये लॉन्च कब हुआ था? 9 जुलाई 2017 को। अच्छा, मैंने इसमें 2014 से लेके 2020 तक सारे इंपॉर्टेंट जो भी है डाले हुए, तो इससे बाहर आपको नहीं आएगा जितने भी ये स्कीम्स वगैरह हैं। अगर आप इतना ही अच्छे से पढ़ लोगे तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा ये। इसका ऑब्जेक्टिव था to provide free educational content through 32 DTH channel 24/7 for different subject and topic. अभी भी आप देख सकते हो, अपने जो टीवी है ना उसमें जाके चेक करना, ये स्वयं प्रभास चैनल जो आता रहता है और कोविड की वजह से बच्चे इसको काफ़ी यूज़ भी करते हैं। इसमें फ्री में एजुकेशनल कंटेंट स्कूल के जो बच्चे होते हैं उनके लिए प्रोवाइड किया जाता है चैप्टर वाइज, ठीक है। और ऐसे टोटल 32 चैनल्स बनाए गए थे। इसमें 24/7 एजुकेशनल वीडियोज़ ही आती रहती हैं। अलग अलग टीचर्स अलग अलग टॉपिक पे, अलग अलग सब्जेक्ट पे, अलग अलग क्लास के वीडियोज़ लेते रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आयुष्मान भारत योजना। ये जो अनाउंस किया गया था ये किया गया था 15 अप्रैल 2018 को। इसका ऑब्जेक्टिव था aimed at providing health insurance coverage of up to rupees five lakh per year and about ten crore poor BPL families across the world country sorry. तो अराउंड 10 करोड़ फैमिलीज़ जो है उनको ये योजना या हेल्थ इंश्योरेंस है जो मिलनी चाहिए। इसमें हेल्थ इंश्योरेंस कितनी मिलनी चाहिए? पर ईयर 5 लाख। ये इनका एम था कि ये प्रोवाइड करेंगे वाया दिस अभियान। ओके, आयुष्मान भारत योजना। नेक्स्ट है 19 national nutrition mission for child and pregnant women. तो ये एक मिशन है, ये लॉन्च किया गया था 8 मार्च 2018 को। इसका ऑब्जेक्टिव था कुपोषण मुक्त भारत। कुपोषण आपको पता है माल न्यूट्रिशन, माल न्यूट्रिशन को कुपोषण बोलते हैं। Mission to provide necessary and adequate nutrients to women, adolescent girl and young babies 0 to 6 age. काफ़ी जो गांव के स्कूल होते हैं आपने देखा होगा उनमें आंगनबाड़ी सिस्टम होता है, उसमें बच्चे जिस स्कूल में पढ़ने जाते हैं उनको खाना भी वहीं से मिलता है। और इस तरह की काफ़ी स्कीम्स चलती रहती है बीच बीच में। अभी रिसेंटली किसी गवर्नमेंट ने ऐसा अनाउंस किया था कि उनके जो ऐसे गवर्नमेंट स्कूल्स होते हैं उसमें लड़कियों को फ्री में हर रोज़ 200 ml मिल्क दिया जाएगा ताकि जो उनका एडोलेसेंट एज होता है उनमें उनको ग्रोथ की या न्यूट्रिएंट्स की कमी ना हो। देखो मेन चीज़ क्या है, मिशंस और ये सब अभियान तो आते रहते हैं, इसको कैसे इम्प्लीमेंट किया जाता है उस पर डिपेंड करता है। मिशन काफ़ी अच्छे अच्छे आते रहते हैं और बहुत ही अच्छे अच्छे अभियान होते हैं ये सब, लेकिन क्या ये नॉर्मल लोगों तक पहुंच पाते हैं कि नहीं, जिनके लिए ये बनाया जा रहा है उनको इनसे कितना बेनिफिट होता है, ये चीज़ें मैटर करती है, ठीक है।
नेक्स्ट है प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना। देखो ये वर्ड जहाँ पे भी आ रहा है वहाँ मदर से रिलेटेड है, ठीक है। ये स्कीम जो लॉन्च की गई थी ये की थी थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2016 को। इसकी ऑब्जेक्टिव क्या थी? The main objective of the scheme is to bring down the maternal mortality rate by increasing the number of institutional delivery across the nation. तो बेबी को बॉर्न करते वक्त काफ़ी मतलब कुछ कुछ वुमेंस होती है जिनकी डेथ हो जाती है, तो उसको बोलते हैं मैटरनल मोर्टेलिटी रेट। तो इसको कम करना है, तो इसको कम कैसे करेंगे? जो इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज़ है उनको बढ़ाकर। इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी मतलब क्या हुआ, जो हॉस्पिटल में जाके डिलीवरी होगी तो डॉक्टर्स होंगे वहाँ पे, प्रोफेशनल होंगे, तो उससे चांसेस कम हो जाएंगे। तो जैसे गांव वगैरह में क्या होता है, या जो शहरों में भी जो पुअर लोग होते हैं, गांव में तो हॉस्पिटल भी अवेलेबल नहीं होता, तो वो लोग क्या करेंगे, वो लोग घर में ही डिलीवरी करते हैं, जिसकी वजह से काफ़ी ऐसे चांसेस होते हैं या काफ़ी ऐसा टाइम आ जाता है कि मदर जो होती है उनकी डेथ हो जाती है, या कुछ लोग हॉस्पिटल्स को अफोर्ड नहीं कर पाते, जिसकी वजह से वो होम डिलीवरी ही करते, घर में ही डिलीवरी करते हैं अपने बेबीज़ का, और उस टाइम उनके पास कोई प्रोफेशनल अवेलेबल नहीं होता, तो कुछ भी अगर गलत हुआ तो वो रिज़ल्ट होगा उनका डेथ। सो इस चीज़ को रोकने के लिए ये स्कीम बनाया गया था। अगला है भीम, Bharat interface for money app. ये एक ऐप है, ये लॉन्च की गई थी दिसंबर थर्टी ट्वेंटी सिक्सटीन को। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? To encourage people to use digital payment method for all kind of money transaction and bring transparency to the system. So ये आपको भी पता होगा, अभी इतने छोटे तो नहीं हो अगर आप एंट्रेंस एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, ज़्यादा से ज़्यादा अभी सेवनटीन एज के हो गए, तो जो कैश होता है उसमें काफ़ी इधर उधर मतलब लोग चोरी कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि उसमें कोई प्रॉपर बिल नहीं होता। तो ये ज़रूरी नहीं है जब हम कैश के थ्रू किसी के साथ पैसों की लेन देन कर रहे हैं तो हम उसका बिल रखें और गवर्नमेंट को उसके बारे में पता चले। जब हम कभी भी ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं, आपने देखा होगा, तो वहाँ पे जीएसटी या जो भी फ़ीस होती है वो भी कटती है। तो इससे क्या होता है, ट्रांसपेरेंसी रहती है सिस्टम में, प्लस आपके बैंक अकाउंट से पैसे कटते हैं, हर चीज़ एक प्रॉपर फॉर्म में आती है। जो चीज़ कैश के थ्रू अगर करें तो अवेलेबल नहीं होती है ट्रांसपेरेंसी, तो इसलिए लोगों को एनकरेज किया जा रहा था कि वो डिजिटल पेमेंट मेथड यूज़ करें। ये तो चलो 2016 का है, अभी हम 2021 में आ गए, तो अभी तो कितने सारे डिजिटल पेमेंट मेथड आ गए, आपको पता ही होगा, पेटीएम, फ़ोनपे, गूगल पे, फिर रिलायंस का भी है, एयरटेल का भी है, अभी तो मल्टीपल डिजिटल पेमेंट मेथड्स आ चुके हैं। नेक्स्ट है राष्ट्र वयोश्री योजना। ये लॉन्च किया गया था मार्च ट्वेंटी फिफ्थ ट्वेंटी सेवनटीन में। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? To enable older people from economically backward society live an active life, create an aged friendly society by providing them life assisting device. तो जो ओल्ड पीपल हैं, स्पेशली जो इकोनॉमिकली बैकवर्ड सोसाइटी के हैं, वो अपनी लाइफ अच्छे से एक्टिवली जी सके, तो उनके लिए एक ऐसा माहौल क्रिएट करना जो उनके एज फ्रेंडली हो सोसाइटी में, और उनको लाइफ असिस्टिंग डिवाइस मतलब जो उनकी लाइफ में हेल्प करे, ऐसे कुछ डिवाइसेस उनको प्रोवाइड करवाना।
नेक्स्ट है Unnat Jeevan by affordable LEDs and appliance for all. ये फुल फॉर्म किसका है? उजाला का। ये लॉन्च किया गया था उजाला स्कीम फर्स्ट मई 2015 को। इसकी ऑब्जेक्टिव थी to promote efficient lighting, reduce energy consumption, energy saving through use of LED bulbs and energy efficient fans. तो जो अब बल्ब्स होते हैं या पुराने टाइप के फ़ैन होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा एनर्जी लेते हैं और आपने देखा होगा वो हीटअप भी हो जाते हैं बहुत जल्दी। पर एलईडी में ऐसा नहीं होता। एलईडी बिजली तो एनर्जी तो बहुत कम लेता है, बट हमें रोशनी अच्छी देता है। सो लोगों को इस चीज़ के बारे में अवेयर करवाने के लिए ये स्कीम लॉन्च की गई थी। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण। अभी इससे पहले हमने पढ़ा प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन, यहाँ पे क्या है? ग्रामीण, ग्रामीण गांव के लिए, ठीक है। ऑब्जेक्टिव लॉन्च कब हुआ है? फर्स्ट अप्रैल 2016 को। ऑब्जेक्टिव है to construct 4 crore homes under PMAYG in rural area across the country by the year 2020। तो सेम ऑब्जेक्टिव्स है, बस यहाँ पे गांव में रूरल एरियाज जो है वहाँ पे ये सब होम्स बनाए जाएंगे लोगों के लिए। और प्लान क्या था गवर्नमेंट का कि अराउंड 4 करोड़ होम्स बनाए जाएंगे इस स्कीम के अंडर। नेक्स्ट है stand up India loan scheme. ये लॉन्च किया गया था 5 अप्रैल 2016 को। इसका ऑब्जेक्टिव है to provide financial aid to SC and ST and women to promote entrepreneurship and employment in the country. तो इसमें फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड किया जाएगा एससी और एसटी पीपल्स को और वुमेंस को, और प्रमोट किया जाएगा ताकि वो एक एंटरप्रेन्योर बने, मतलब कुछ बिजनेस में करे और जिससे कि कंट्री में एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो। Next one is 27 Shyama Prasad Mukherjee rurban mission. Rurban क्या है? रूरल एंड अर्बन दोनों को मिक्स करके, तो ये दोनों के लिए मिशन बनाया गया था। ये लॉन्च हुआ था ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी 2016 में। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? To create 300 rural cluster across the city and strength financial job and lifestyle facilities in rural areas. So जो जो रूरल एरियाज़ है वहाँ पे जॉब, फाइनेंशियल स्ट्रेंथ करना, लाइफस्टाइल फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करना, ये इस मिशन का ऑब्जेक्टिव था। Next is sovereign gold bond scheme. ये लॉन्च हुआ था फोर्थ नवंबर 2015 को। इसका ऑब्जेक्टिव था to lure tons of golds from household into the bank system and provide security and financial benefits to the owner. तो आपको पता होगा ये 2015 का है अभी भी, बट स्टिल आजकल भी लोग अपने घर पे ही अपना गोल्ड वगैरह का चीज़ें रखते हैं। तो इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था कि लोग जो भी अपनी गोल्ड की चीज़ें हैं, जो भी ज्वेलरीज होती है या बिस्किट्स देखा होगा आपने, सोने के बिस्किट बोलते हैं उसको, तो वैसा कुछ भी है उनके पास, वो जाके बैंक में जमा करवा दे। और बैंक सिस्टम को, उन लोगों को भी जो जिनका सामान है उनको तो मिलेगा ही फाइनेंशियल बेनिफिट, लेकिन बैंक्स को भी मिलेगा। जैसे हम बैंक में पैसा जमा करवाते हैं तो बैंक को भी उससे फ़ायदा होता है, हमें भी फ़ायदा होता है। अगला है स्मार्ट सिटी मिशन। ये लॉन्च किया गया था 25 जून 2015 को। इसका ऑब्जेक्टिव था to develop 100 cities all over the country, making them citizen friendly and sustainable. तो ऐसे 100 सिटी बनाने के लिए ये इसका ऑब्जेक्टिव था। ऐसे स्मार्ट सिटीज़ बनाएंगे जो वहाँ के लोग हैं उनके लिए बहुत ही फ्रेंडली और सस्टेनेबल रहेगा। Next is Atal mission for rejuvenation and urban transformation, AMRUT, short forms भी याद रखो। ये लॉन्च किया गया था 24 जून 2015 को। इसकी ऑब्जेक्टिव क्या थी? To provide basic service to household and buildings amenities in cities to improve the quality of lifestyle for all, especially poors. तो एक बेसिक जो सर्विस होती है हाउस होल्ड्स एंड बिल्डिंग्स के लिए वो प्रोवाइड करना, लाइफ क्वालिटी जो होती है उसको इम्प्रूव करना, स्पेशली पुअर पीपल्स के लिए। रिजुविनेशन मतलब और ट्रांसफॉर्मेशन मतलब भी अगर आपको पता होगा तो वहीं से आप, अगर आपको फुल फॉर्म पता है, जैसे शॉर्ट फॉर्म दे दिया आपको फुल फॉर्म पता है एंड then उसके बाद आपको वर्ड्स की मीनिंग पता है, तो भी आप एक गेस वर्क करके लगा सकते हो कि इस मिशन के अंदर क्या होगा। Okay, next one is skill India, this is important. ये हुआ था लॉन्च 16 जुलाई 2015 को। इसकी ऑब्जेक्टिव क्या थी? To train overall 40 crore people in India in different skills by 2022। तो स्किल्स अलग अलग जो भी आ, काम होते हैं, सो 40 करोड़ जो पीपल्स हैं उनके अंदर या उनमें कोई ना कोई ऐसा एक स्किल आ जाए, ये इसका मिशन था, ठीक है, by 2022। Next is soil health card scheme. ये लॉन्च किया गया था 17 फरवरी 2015 को। इसकी ऑब्जेक्टिव क्या थी? To help farmer to improve the productivity from their farms by letting them know about the nutrients and fertilizer required for the farms. तो फार्मर्स जो हैं उनकी मिट्टी जो है, ज़मीन है, उनकी मिट्टी में किस चीज़ की कमी है, कौन से फर्टिलाइज़र या न्यूट्रिएंट्स की कमी है या रिक्वायर्ड है उसमें, वो उनको बताना। तो वो चेक करेंगे सॉइल उसका एंड then उन लोगों को बताएंगे ताकि उनकी प्रोडक्टिविटी अच्छी हो, इंक्रीज़ हो। नेक्स्ट इज 33 स्त्री स्वाभिमान। स्त्री स्वाभिमान से समझ आ रहा है आपको, वुमेन के ऊपर है ये, स्त्री मतलब वुमेन। लॉन्च हुआ था ये 27 जनवरी 2018 को। इसकी ऑब्जेक्टिव थी to an unique initiative by CSG to ensure good health and hygiene for womens. Womens की हेल्थ एंड हाइजीन के ऊपर ये एक मिशन था, ठीक है। अगला है सेतु भारतम प्रोजेक्ट। ये लॉन्च किया गया था 4 मार्च 2016 को। ऑब्जेक्टिव क्या था इसका? Setu Bharatam project aimed at making all national highway free from railway level crossing by 2019. जितने भी नेशनल हाईवेज़ हैं उनको फ्री कर दिया जाएगा रेलवे लेवल से 2019 तक, ये इनका मिशन था।
नेक्स्ट है Indian railway passenger travel insurance scheme. ये लॉन्च किया गया था सेकेंड सितंबर 2016 को। इसकी ऑब्जेक्टिव थी to provide an insurance cover of 10 lakh to all Indian railway passenger at a premium of मेरी 92 पैसा। तो सिर्फ 92 पैसा पर आपको हेल्थ प्रीमियम मिल रहा था, एक तरीके से इंश्योरेंस मिल रहा था ऑफ रुपीज़ 10 लाख। मतलब क्या, आप 92 पैसा जमा करवाते रहो करवाते रहो, आप ट्रेन में ट्रैवल कर रहे हो करते रहो, ठीक है, आपको कुछ नहीं मिलेगा। लेकिन गलती से ट्रेन में कुछ हो गया, या जैसे ट्रेन एक्सीडेंट्स होते रहते हैं, आपको पता है ट्रेन पटरी से पलट जाती है या कुछ हो जाता है, तो वैसा अगर कुछ हो गया तो आपकी फैमिली को 10 लाख रुपीज़ मिल जाएंगे। इंश्योरेंस यही होता है, ठीक है। नेक्स्ट है 36 उड़ान स्कीम। ये हुआ था लॉन्च 21 अक्टूबर 2016 को। इसकी ऑब्जेक्टिव थी, main objective of Udan scheme was is to provide the cheaper air travel opportunities to all the people of country. अभी भी आपको पता है काफ़ी लोग होंगे ऐसे जो कभी प्लेन में नहीं गए होंगे, है ना। तो ये इसका लॉन्च करने का यही ऑब्जेक्टिव था, जो एयर के मीन से ट्रैवल होती है उसको थोड़ा चीपर कर दिया जाए ताकि सब कोई उड़ सके। नेक्स्ट है भारत के वीर पोर्टल एंड ऐप। ये लॉन्च किया गया था 10 अप्रैल 2017 को to enable general public health the family of martyrs by donating money online directly to the individual brave hearts accounts और भारत के वीर कॉर्प्स। तो इसमें क्या किया था, ये ऐप एंड पोर्टल लॉन्च किया गया था। तो जो भी मार्टर्स होते हैं, जो शहीद हो जाते हैं, उनकी फैमिली को डायरेक्ट आप मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ये अभी भी है, ठीक है। अगर आप में से किसी को करना हो तो आप जाके कर सकते हो। उन लोगों को अगर आपको मनी किसी तरीके से डोनेट करना है, उनकी फैमिली को हेल्प करना है, तो आप इस ऐप पे जाके उन्हें पैसे डोनेट कर सकते हो डायरेक्टली, कोई इधर उधर नहीं जाएगा। इसका बस यही फ़ायदा था। नहीं तो कैसे क्या होता है, कभी-कभी हम लोग मनी डोनेट करते हैं एन जी ओज़ या किसी में भी, तो वो डायरेक्टली उन लोगों के पास नहीं जाता जिनको ज़रूरत होती है, पर इसमें ऐसा नहीं होगा। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री महिला शक्ति केंद्र। इसका शॉर्ट फॉर्म देख लो। ये लॉन्च हुआ था 22 नवंबर 2017 को। ऑब्जेक्टिव था to increase the care, protection and development of women across the country by improving the child sex ratio, survival of newborn girl child, girl education and empowering them through several initiative. तो यहाँ पे मतलब महिला शक्ति से बात हो रही है, तो वुमेन को कैसे एम्पावर करा जाए उस पर ध्यान दिया जा रहा था। तो वो कैसे होगा, उनकी केयर होनी चाहिए, प्रोटेक्शन होनी चाहिए एंड डेवलपमेंट होनी चाहिए। और ये फर्स्ट स्टेप कैसे होता है, अगर चाइल्ड सेक्स रेशियो प्रॉपर हो तो। पहले ही अगर वो पैदा ही हो रही है एंड आप उसको मार दे रहे हो तो वुमेंस कहाँ से आगे बढ़ेंगी, है ना। तो उनकी सर्वाइवल हो गई। अब ये नहीं कि पैदा कर दिया उसके बाद उसको पढ़ने लिखने नहीं दे रहे हो, तो उनको पढ़ने लिखने भी देना है, एम्पावर करना है, तब जाके आगे वो कुछ कर पाएंगे ना। और ये बहुत स्ट्रेंज है, अभी ट्वेंटी सेंचुरी में भी ऐसा होता है, स्पेशली जो गांव वगैरह के एरिया होते हैं, गर्ल्स ज़्यादा वहाँ पे पढ़ नहीं पाती हैं और ना ही उनको प्रॉपर हेल्थ फैसिलिटीज़ भी मिलती है।
और सिटी के एरिया में भी अगर मैं बोलूँ तो वो भी गर्ल्स के लिए उतना सेफ़ नहीं है। अभी न्यूज़ आप लोग देखते होगे तो आपको पता होगा, अब मैं अगर बोलूँगी तो वो पूरा टॉपिक के बाहर हो जाएगा, इसलिए इस टॉपिक पे अभी हम बात नहीं करते हैं। Okay, but as a girl आपको भी पता है कि कितनी प्रोटेक्शन मिलती है एंड कितनी केयर मिलती है इंडिया में गर्ल्स को, है ना। Next is GST, goods and services tax. ये लॉन्च हुआ था फर्स्ट जुलाई 2017 को। इस पे गुड्स एंड सर्विसेज पे टैक्स लगना चालू हो गया था। One indirect tax for the whole country, making India a single unified common market. अभी भी लगता ही है ना जीएसटी 18%, 5%, 12%, ऐसे अलग अलग प्रोडक्ट पे अलग अलग जीएसटी लगती है। नेक्स्ट इज़ नमो योजना सेंटर, सेवा सहायता केंद्र। ये लॉन्च किया गया था 5 मार्च 2018 को। इसका ऑब्जेक्टिव था to serve as one stop centre for people living in remote area to gather information and take benefit of welfare schemes. तो एक तरीके से एक सेंटर बनाया गया था, तो जो ऐसे एरिया में रह रहे जिनको इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाती है तो वो वहाँ जाएंगे एंड अलग अलग लोगों से मिलेंगे, जो भी स्कीम्स उनके लिए है उन सब के बारे में वो लोग पता कर सकते हैं, जिससे उनको वेलफेयर स्कीम्स जो आती हैं उनके लिए उसका प्रॉफिट हो। क्योंकि स्कीम्स उनके लिए बनती है, उनको स्कीम्स के बारे में ही नहीं पता होता कि कौन सी स्कीम चल रही है, क्या चल रही है। नाउ अभी कुछ स्कीम थे जो इंपॉर्टेंट लगे मुझे बट इसमें नहीं थे, so I have added it, इसको भी देख लो। यह गरीब कल्याण रोज़गार अभियान, ये लॉन्च हुआ है 20 जून 2020 को। इसकी ऑब्जेक्टिव क्या थी? Prime minister Modi launch Garib Kalyan Rozgar Abhiyan for returnee migrants worker and rural citizen to empower them and provide them livelihood opportunities. Migrant worker क्या होते हैं, अभी आपने देखा ही होगा कोविड के सिचुएशन में, जो किसी और स्टेट से आके किसी और स्टेट में काम करते हैं एज ए लेबर, उनको माइग्रेंट वर्कर बोला जाता है। तो उनके लिए कुछ बेनिफिट्स हो पाए, उनको कैसे एम्पावर कर पाए, उसके लिए एक रोज़गार अभियान लॉन्च की गई थी। अगला है PM Svanidhi scheme. This is very very important, बहुत सारे एग्जाम में आया हुआ है ये। पीएम स्वनिधि स्कीम था, ये स्ट्रीट वेंडर्स के लिए था। इसकी फुल फॉर्म है पीएम स्वनिधि की प्रधानमंत्री स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर निधि स्कीम। ये लॉन्च किया गया था सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से। जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं उनको अपनी लाइवलीहुड एक्टिविटीज़ या कोविड नाइन्टीन की वजह से जो भी इम्पैक्ट हुआ है उसमें मदद मिल पाए। The tenure of the scheme was up to March 2022। ये आ सकता है फिर से एग्ज़ाम में, इसलिए इसको एक बार अच्छे से याद कर लेना। नेक्स्ट है आत्म भारत आत्मनिर्भर भारत स्कीम। ये लॉन्च किया गया था ऑन 12 मई 2020। इसमें प्रधानमंत्री जो है उन्होंने अनाउंस किया था एक relief package of 20 lakh crore to ease the corona virus disease. It will help India in reviving the economy, focus on land, labour, liquidity and law, and will benefit farmer, worker, taxpayer, MSME and cottage industries.
एक तरीके से ये एक रिलीफ पैकेज था, इतनी अमाउंट की एक रिलीफ पैकेजेस दी जाएगी क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से आपको पता है काफ़ी लोगों ने अपनी जॉब लॉस कर दी है, लाइवलीहुड जो उनका मीन्स ऑफ लाइवलीहुड था वो लॉस हो चुका है। तो इंडिया को दोबारा इन सब चीज़ों में हेल्प मिले ताकि वो अपना जो लेबर है, लिक्विडिटी है, वर्कर्स, टैक्स पेयर, इन सब लोगों को इस चीज़ से बेनिफिट मिले, तो इतने रुपीज़ की एक रिलीफ पैकेज अनाउंस की गई थी। एमएसएमई क्या होता है? Micro small and medium entrepreneurs. Okay, next is Samvita scheme. ये लॉन्च किया गया था on the occasion of national Panchayati Raj day जो कि 24 अप्रैल को होता है। It stands for survey of village and mapping with improvised technology in village area. तो विलेज एरिया जो है अभी भी मैप में, गूगल मैप्स में या किसी भी मैप में देखो तो पूरा अच्छे से नहीं रहता, तो सर्वे किया जाए विलेज का एंड विलेज की भी मैपिंग की जाए टेक्नोलॉजी की हेल्प से। ये इस स्कीम का मेन ऑब्जेक्टिव था। इट, इसका एम क्या था कि जो गांव के लोग हैं उनको भी राइट डॉक्यूमेंटेशन उनकी रेजिडेंशियल एरिया का पता चले। जैसे अगर आप सिटी में रह रहे हो, बहुत ज़्यादा ही अर्बन एरिया में रह रहे हो, तो आप अपनी पूरी घर को मैप में देख सकते हो, राइट। बट गांव का ऐसा नहीं होता है, तो ये उन लोगों का भी हो पाए and they can use their property for economic purpose. Next is public wifi access network interface PM वानी, ये भी इम्पॉर्टेंट है। ये लॉन्च किया है 9 दिसंबर 2020 को। ये यूनियन कैबिनेट ने पास किया था। नाम से ही पता चल रहा होगा, वाईफाई एसेस दी जाएगी। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? Aim to revolutionize the tech sphere and will sustainably improve the wireless connectivity of the country. It will boost the ease of doing business and ease of living. हमारे पास नेट होता है तो हमारी लाइफ थोड़ी आसान होती है, बिजनेस करना भी आसान होता है, बिकॉज आजकल मैक्सिमम बिजनेस नेट पे ही हो रहे हैं। हम कपड़े भी नेट से ख़रीदते हैं, खाना भी नेट से ख़रीदते हैं, किसी से बात भी नेट से ही करते हैं, एंड ये एक तरीके से ईज़ ऑफ लिविंग से ही कनेक्टेड है ना। और ये सब कैसे हो पाएगा जब हमारे पास वाईफाई या नेटवर्क जो है वो एक अच्छी क्वालिटी के होंगे। अगला है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। ये लॉन्च हुआ था 26 मार्च 2020 को। इसमें प्रधानमंत्री जो है एज अ पार्ट ऑफ जो गरीब कल्याण योजना था उसी के अंडर एक यो, और योजना ऐड कर दी थी। इसमें फीड किया जाएगा जो पुअर सिटीजन ऑफ नेशंस थे उनको, अन्न मतलब खाना। ओके, अगला है नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन। ये अगस्त 15 2020 को लॉन्च किया गया था। इसका जो मिशन का एम था to create a integrated health card system linking practitioner with the patient digitally by giving them access in real time health card health records. तो क्या किया जाएगा, एक तरीके से जैसे जो भी पेशेंट है उसको उसके डॉक्टर के साथ लिंक कर दिया जाएगा किसी भी डिजिटल मीडियम से। और जैसे मेरा कोई डॉक्टर है, मान लो मुझे कुछ बीमारी है और मेरा एक पर्टिकुलर डॉक्टर है, उसको पता है, बार बार मुझे अलग डॉक्टर के पास जाके सेम चीज़ नहीं बतानी पड़ेगी, तो उसको वही चीज़ डायग्नोस करने में उतना टाइम नहीं लगेगा। अब जो जानता है कि इसको ये बीमारी है, इसका अगर ऐसा कुछ सिम्टम्स हो रहा है तो अभी इसको ये देना है, तो उससे पेशेंट को भी हेल्प होगा और डॉक्टर को भी हेल्प होगा और रियल टाइम उन लोगों को हेल्थ रिकॉर्ड भी मिल जाएगा। ओके, नेक्स्ट है पीएम कुसुम। इसकी फुल फॉर्म है प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्तम महाअभियान। ये 19 फरवरी 2019 को अप्रूव्ड हो गया था। इस स्कीम का एम था कि जो एनर्जी सिक्योरिटीज़ है फार्मर ऑफ इंडिया को उनको प्रोवाइड की जाए। एनर्जी सिक्योरिटी क्या मतलब लाइटिंग्स वगैरह, ठीक है। Along with the honouring India's commitment to increase the share of installed capacity of electric power from non fossil fuel source to 40% by 2030 as a part of intended nationality. मैं इसका मतलब बताती हूँ तुम्हें। बेसिकली इसमें क्या बोला है, जो फार्मर्स हैं उन लोगों को एनर्जी सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाएगी, मतलब उनके घर भी लाइट वगैरह रहेगी। इसमें बेसिकली इंडिया का एक जो स्कीम था या इंडिया की एक कमिटमेंट थी, मैं बोल सकती हूँ कि जो नॉन फॉसिल फ्यूल सोर्स है उसको 40% तक इंक्रीज़ किया जाए। नॉन फॉसिल फ्यूल सोर्सेज क्या होते हैं, जो जैसे सोलर एनर्जी हो गई, विंड एनर्जी हो गई, तो उससे हम एनर्जी है जो उसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस करें। और इंडिया का एम था कि 2030 तक 40% जो भी इंडिया में एनर्जी आ रही है वो किससे हो जाए, नॉन फॉसिल फ्यूल सोर्सेज से ही हो जाए। तो इस स्कीम में बेसिकली फार्मर्स के लिए था, किसान के लिए था, उनको एनर्जी मिले, ठीक है। अगला है प्रसाद स्कीम। ये pilgrimage rejuvenation and spiritual augmented drive. The scheme is launched under the Ministry of Tourism in 2015. 2015 में ये लॉन्च हुआ था। इसका एम था प्रसाद स्कीम का कि जो जो पिलग्रिमेज डेस्टिनेशंस होते हैं उनको प्रायोरिटाइज़ किया जाए, प्लान किया जाए और एक सस्टेन मैनर रहे वहाँ पे। जो रिलीजन एक्सपीरियंस है टूरिज़्म का वो अच्छे से रहे। जैसे क्या सात धाम होते हैं ना, ये चार धाम, लोग उसकी यात्रा करने जाते हैं, तो उनकी यात्रा बहुत ही अच्छे से हो जाए, इस चीज़ पे फोकस किया जा रहा था यहाँ पे। The focus of the so इसका फोकस क्या था, is to developed and beautification of identify pilgrimage destination. और भी उनको ब्यूटीफाई कैसे किया जाए, डेवलप कैसे किया जाए, जो फैसिलिटीज़ नहीं है वो वहाँ पे कैसे प्रोवाइड किया जाए, इन सब चीज़ों का यहाँ पे बात की थी या इन सब चीज़ों के लिए देख रेख की गई थी। सो ये थे कुछ रीसेंट इंपॉर्टेंट वाले, और पूरा कहाँ से कर लिया हमने, 2014 से 2021 तक कंप्लीट कर लिया। अभी इससे बाहर कोई स्कीम नहीं आएगा, आप इसी को याद कर लो, ये मोर देन इनफ है। Okay, so thanks for watching. If you like this session, please hit the like button, share this video and subscribe to my channel for more updates.